मेरे पिताजी कभी कांग्रेस में नहीं रहे, वो अकाली दल के प्रेसिडेंट थे और उन्होंने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं देश कौम के लिए। उन्होंने आतंकवाद से टक्कर लिया है। सन 1978 से लेके 2008 तक वो हम उग्रवादियों के हिट लिस्ट में रहे। हमारे पास जेड श्रेणी की सिक्योरिटी भी थी, जेड प्लस सिक्योरिटी भी रही है हमारे साथ, 25 साल रही है, बहुत बड़ा तब टाइम होता है 25 साल। वो कांग्रेस की नीतियों को सपोर्ट करते थे। और जब मैं आपको बात बता दूं, मैं अपने कांग्रेस की बात छेड़ी है, जब ब्लू स्टार हुआ 84 में, तो उस टाइम भी उन्होंने विरोध किया कि नहीं होना चाहिए था, मगर हालात थे कि हालात स्थितियां हाथ से निकल चुकी थी। और मैं आपको एक और बात बता दूं, शायद किसी को नहीं पता होगा, my life my life my India एक बुक निकली है, इसकी आडवाणी ने छापी है। उसके अंदर उसने खुद बोला है कि इंदिरा जी ब्लू स्टार नहीं चाहती थी, हम उनको इंसिस्ट करते थे पार्लियामेंट में कि आप क्या कर रही हैं बैठ के, हम उन पर दबाव बनाते थे कि ब्लू स्टार होना चाहिए। जो ब्लू स्टार तो ऑपरेशन बाद में मिला कि आप एक्शन क्यों नहीं ले रही हैं। तो ये माई लाइफ माई इंडिया में लिखा हुआ है, ये मैं नहीं कहता, और आप चाहें तो किताब पढ़ लीजिए। और मेरे पिताजी के साथ जो कांग्रेस ने आखिरी दिनों में, अब जब उनकी डेथ से कुछ समय पहले थोड़ा व्यवहार कांग्रेस का ठीक नहीं रहा, वो एक संत आदमी थे, वो नेता तो थे ही, मगर मैं नेता से ज़्यादा उनको एक धर्मात्मा पुरुष समझता था। ये नहीं कि मेरे पिताजी हैं, दुनिया को पता है, जग जाहिर है कि उनके 80 साल के पॉलिटिकल कैरियर में एक रुपये का भी ब्राइब का उन पर इल्ज़ाम नहीं लगा। वो पंजाब एंड सिंध बैंक के फाउंडर रहे, उन्होंने कई स्कूल कॉलेजेस बनवाए, मैं नाम लूँगा तो लेते लेते बहुत थक जाऊँगा मैं भी। तो उन्होंने जो देन है उनको, उन, उन, उनकी जो देश को देन है वो बहुत ज़्यादा है। और मैं तो ये कहूँगा कि कांग्रेस को जो उन्होंने, अब, अब, अब कांग्रेस के साथ कुछ अंदरूनी बातें, हम उनके ऊपर एक किताब, किताब लिख रहे हैं, उस किताब में मैं सब लिखूंगा कि कांग्रेस के साथ क्या रहा और सोनिया जी कैसे नाराज़ हुई कि उनके आखिरी दिनों में मेरे पिताजी से, वो मैं बातें आपको उस किताब के ज़रिए बताऊंगा। मेरे पिताजी के मनमोहन सिंह के साथ संबंध बड़े अच्छे रहे हैं, डॉक्टर साहब के साथ। डॉक्टर साहब ईमानदार हैं। मैं तो कहूँगा जो 10 साल यूपीए चली उन्हीं के दम पे चली, उन्हीं की पॉलिसियों के दम पे चली, नहीं तो यूपीए में चलने के मतलब 17-18 पार्टियां लगभग, पता नहीं मुझे कितनी, इतनी पार्टियों का जोड़ को लेके चलना, वो डॉक्टर साहब की करामात थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की, जो वो पार्टी चली। तो मैं तो उन्हीं को श्रेय देता हूँ। और भावुक होने की बात नहीं, भावुक होने की ये कि जिस आदमी ने कांग्रेस, आज मैं अब आपको बहुत पुरानी बात बताऊंगा, मेरे पिताजी बताते थे, 82 में एक डेपुटेशन मेरे फादर लेके गए थे इंदिरा जी के पास।
तो स्पीचें चल रही थी तो मैं भी वहीं था, मैं छोटा था उस टाइम। तो इंदिरा जी ने कहा कि जत्थेदार जी कोई हम पे ऐसा वक्त आएगा आप हमें छोड़ तो नहीं देंगे। तो मेरे फादर ने वहीं स्पीच में कहा था एक अकबर रोड में कि मैडम मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं आपका साथ बाहर से देता रहूँगा, मगर अच्छी नीतियों का साथ दूंगा आपकी। वो भी तब कहा था कि अच्छी नीतियों का साथ दूंगा, बुरी नीतियों में साथ में रहूँगा। और जब ब्लू स्टार हुआ, साका नीला तारा हम उसको बोलते हैं, बहुत गलत हुआ, बहुत दर्दनाक ऑपरेशन था वो। उसके बाद उनने कांग्रेस से हल्की सी दूरियां भी बनाई उस टाइम। मगर क्या हुआ कि सिख इतने तबाह तबाह बर्बाद हो चुके थे, दिल्ली के अंदर बेघर हो चुके थे कि उनके पास रहने को जगह नहीं थी। राजीव जी प्रधानमंत्री बने, उनसे उनकी मुलाकातें हुई। तिलक विहार जो एक कॉलोनी है, विडो कॉलोनी आबाद हुई, वो मेरे पिताजी के टाइम ही आबाद हुई राजीव गांधी को कह के। तो लोगों के भले के लिए उन्होंने जहाँ विरोध करना था मैं विरोध भी किया, जहाँ लोगों के भले के लिए काम करने थे वो कांग्रेस के पास गए, कांग्रेस के पास जाते थे और अपने काम के लिए नहीं गए, लोगों के काम के लिए गए। और ये सब हिंदुस्तान के लोग जानते हैं।